हाय गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज की वीडियो सबसे हट करके है।
तो फ्रेंड्स, आप इनको कचरा समझ के बिल्कुल भी मत फेंकिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ें हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पर चार राइस बैग ले लिए हैं। आटा बैग, राइस बैग आप कुछ भी ले सकते हो, गेहूं की खाली बोरी हो, कुछ भी हो आपके पास आप ले सकते हो। तो चलिए फिर मैं बताती हूँ हम किस तरीके से इनका यूज करने वाले हैं।
तो देखिए यहाँ पर आज हम राइस बैग का रीयूज करने वाले हैं। आटा, चावल, गेहूं की खाली बोरी जो आपके पास पड़ी है, जिनको आप बेकार समझ के ऐसे ही कचरे में फेंक देते हो, वो चीज़ें आज हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली हैं। तो मैंने ये राइस बैग धो के और स्टोर करके रख रखे थे, तो आज मेरे को आवश्यकता लगी तो आज जो है मैंने इनको निकाला। और देखिए नीचे से कुछ इस तरीके से कट करेंगे सबसे पहले हम इनको, और फिर उसके बाद जो है साइड से कट कर लेंगे। अब इसको इस तरीके से फैलाएंगे और इसकी जो चौड़ाई आई है वो इस तरीके से रखेंगे। अब दूसरे राइस बैग को कट करके सेम तरीके से यहाँ पर रखेंगे, यहाँ से सील करके अटैच करेंगे। एक राइस बैग और, यानी कि तीन राइस बैग हमने अटैच कर लिए। अब मेरे पास एक पुरानी सोल पड़ी थी तो मैंने उसको लिया और यहाँ पर इसके ऊपर अच्छे से सेट करके रख दिया है और इसके चारों तरफ सिलाई लगा देंगे और बीच में भी चार पांच सिलाइयाँ आप लगा सकते हो। अब देखिए मैंने यहाँ पर चार इंच की चौड़ी ब्लैक कलर की एक पट्टी ली है कट करके कपड़े से और अटैच करके एक लंबाई में ले ली है और नीचे की तरफ रखेंगे इस पट्टी को और इसको देखिए इस तरीके से हम जो है सील करके अटैच कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो दोनों साइड इसको सील करके अटैच करेंगे, साइड में भी अटैच करेंगे, लेकिन मैं मशीन पर आपको बताऊंगी कि अटैच करने का सही तरीका क्या है। तो देखिए मैं दिखाती हूँ, अटैच करने के बाद दोनों साइड इस पट्टी को ऐसे पलट लेंगे बाहर की तरफ और डबल फोल्ड करते हुए बाहर की तरफ इस तरीके से देखिए हमको सवा इंच के लगभग यहाँ पे चौड़ाई में ये जो है पट्टी बनानी है किनौर के ऊपर और यहाँ पर हम जो है इसके किनौर किनौर के ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। तो ये प्रोसेस हमको जो है इस कन्नी के दोनों तरफ करना है। दोनों तरफ करने के बाद मैं दिखाती हूँ आगे हमको क्या करना है। देखिए इधर भी कर दी है ये कन्नी और इधर की साइड भी कर दी है। अब हमको क्या करना है, देखिए इधर की तरफ हमको पट्टी अटैच करनी है। तो सबसे पहले हम एक बार पट्टी को अटैच करेंगे। तो देखिए ऊपर की तरफ हमको यहाँ पर एक इंच कपड़ा एक्स्ट्रा निकालना, फिर फोल्ड करना है इस तरीके से और फिर हम यहाँ पर सिलाई लगा के इसको अटैच करेंगे। और लास्ट में भी एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे पट्टी को और अंदर की तरफ सेम तरीके से हमको फोल्ड करके फिर यहाँ पर सिलाई लगानी है कुछ इस तरीके से। अब देखिए जो हमने एक इंच एक्स्ट्रा पट्टी रखी है वो ऐसे देखिए सीधा करेंगे तो बिल्कुल फिनिशिंग आ जाएगी किनौर के ऊपर। और फिर देखिए हम इसको डबल फोल्ड करेंगे यहाँ से और यहाँ पर किनौर की सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। सेम तरीके से हमको जो है ये प्रोसेस दोनों तरफ करना है इसके ऊपर।
देखिए इस तरीके से बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है किनौर के ऊपर। तो इस तरीके से ये हमारा बहुत ही प्यारा जो है कालीन बन करके तैयार हो जाती है। और इसको जो है जब भी आप कहीं पर भी जो है पिकनिक पे जाते हो तो आप इसको अच्छे से कैरी कर सकते हो, लेकिन अभी भी इसका बहुत सारा काम बाकी है, काम कंप्लीट नहीं हुआ है, तो वीडियो में बने रहिएगा। तो आगे मैं दिखाती हूँ कि हमको जो है इसको कैरी किस तरीके से करना है और किस तरीके से जो है इसका आसान सा तरीका रहेगा कैरी करने का, वो भी मैं बताती हूँ। तो देखिए सबसे पहले हमको इसको जो है डबल फोल्ड करना है, इस तरीके से पकड़ेंगे और अब जो है इसको हम जो है एक बार फिर यहाँ से फोल्ड करेंगे और फिर इसको इसके ऊपर इस तरीके से फोल्ड करेंगे। अब साइड से फोल्ड करेंगे और लास्ट में फोल्डिंग ये इसकी कुछ इस तरीके से आएगी। लेकिन हमें क्या करना है, देखिए मैं बताती हूँ। इसको इस तरीके से रखना है और इस तरीके से यहाँ से मेजरमेंट करेंगे तो ये 19.2 इंच आया है मेरे मेजरमेंट में और यहाँ से 13.2 इंच आया है। तो हमको क्या करना है, सबसे पहले तो देखिए यहाँ किनौर के ऊपर इसके मार्किंग कर लेनी है। बिल्कुल किनौर किनौर के ऊपर मार्किंग करते जाएंगे ये। आप पेन मार्कर कुछ भी ले सकते हो इसको मार्किंग करने के लिए, थोड़ा डार्क होना चाहिए मार्क। अब देखिए मैंने एक कपड़े का पीस कट करके लिया है। तो देखिए ये मैंने यहाँ पर लिया है 14.5 इंच, मतलब कि हमको ये एक इंच सवा इंच चौड़ाई में ज़्यादा लेना है और लंबाई में भी हमको एक इंच एक्स्ट्रा ही लेना है यहाँ पर। तो देखिए हमने ये एक्स्ट्रा इसीलिए लिया है क्योंकि हमको चारों तरफ से आधा आधा इंच अंदर की तरफ फोल्ड करके इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो सबसे पहले तो देखिए इस तरीके से अंदर की साइड फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। और अगर वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो देखिए इस तरीके से मैंने जो है चारों तरफ से इसको फोल्ड कर लिया है। अब इसको डबल फोल्ड करके यहाँ पर हमें सेंटर का मार्किंग करना है और सेंटर से फिर हमको ढाई इंच पे मार्क करना है। ढाई इंच इधर की तरफ मार्क करना है। अब मैंने आ, ये मार्किंग सेम तरीके से हमको जो है दूसरी तरफ करना है। इसका सेंटर निकालेंगे और फिर ढाई ढाई इंच पे दोनों तरफ सेंटर से मार्किंग कर लेंगे।
अब देखिए मैंने दो तनी तैयार की है, इनकी लंबाई तो है सत्रह इंच की और चौड़ाई डेढ़ इंच की है। अब इस तनी को देखिए हमको आधा इंच अंदर की तरफ फोल्ड करना है और जहाँ पर हमने मार्किंग की है उसके सेंटर में रखना है इस तरीके से, और ऊपर से एक इंच नीचे की तरफ करते हुए रखेंगे और ऊपर से हमको आधा इंच छोड़ना है, उसके बाद हमको सिलाई लगानी शुरू करनी है। तो मैं सिलाई लगा के आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना रहे और आसानी से आप इसको अटैच कर पाएँ, क्योंकि ऊपर की तरफ हमको आधा इंच ओपन इसीलिए रखना है कि बाद में हम जो है इसको अटैच करेंगे तो यहाँ पर हमारी सिलाई आएगी। तो इस तरीके से इसको दूसरी तरफ भी आधा इंच अंदर फोल्ड करेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे। तो तनी को तो हम कुछ इस तरीके से अटैच करेंगे। अब सेम तरीके से दूसरी तनी को भी अटैच कर लेते हैं जैसे हमने ये अटैच की है। अब मैंने एक तनी और ली है सेम साइज की, तो यहाँ पर पाँच इंच की मार्किंग करते हुए हमको जो है यहाँ से इस तनी को कट कर लेना है और पाँच पाँच इंच के हमको जो है तीन पीस चाहिए। ये देखिए इस तरीके से। अब हमको जो है एक इंच की लंबाई से वेलक्रो के तीन पीस चाहिए। तो हार्ड वाला पार्ट लेंगे निकाल के और हार्ड वाला पार्ट हमको यहाँ पर रखना, आधा इंच फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ इस तनी को और इसके ऊपर रखेंगे और इस तरीके से नीचे की तरफ करते हुए जो है हम इसको सील करके चारों तरफ से अटैच कर देंगे इसके ऊपर। सेम तरीके से हमको जो है दोनों तनी के ऊपर और जो बच गई है उनके ऊपर भी वेलक्रो के हार्ड वाले पीस अटैच करेंगे कुछ इस तरीके से। तो तीनों के ऊपर अटैच हो गए हैं वेलक्रो के पीस। अब देखिए आधा इंच अंदर फोल्ड करते हुए यहाँ सेंटर में रखेंगे और सील करके अटैच कर लेंगे। और देखिए फिर ये वाली भी रखेंगे सेम तरीके से। दो तीनों तनी जो है छोटी छोटी जो स्ट्रिप मैंने बनाई है वो यहाँ पर अटैच कर लेंगे कुछ इस तरीके से। अब जो सॉफ्ट वाले पार्ट है वेलक्रो के पीस के वो इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर अटैच कर देंगे सिलाई से। अब देखिए हमको क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है और जो हमने मार्किंग की है वो उस मार्किंग के ऊपर हम इसको रखेंगे, सीधी साइड ऊपर करेंगे और इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाते हुए इसको जो है अटैच कर देंगे। अब देखिए हमको क्या करना है, वापस से इसको फोल्ड करना है। जैसे हमने पहले फोल्डिंग की थी उसकी सेम तरीके से वापस से इसकी फोल्डिंग करनी है।
अब देखिए जो हमने वेलक्रो के पीस लगा रखे हैं छोटे छोटे स्ट्रिप लगा के, उनको कुछ इस तरीके से इसको बंद कर देंगे। तो इसको जो है कैरी करना बहुत ही आसान हो जाएगा इस तरीके से। ये देखिए, जब भी कहीं पर भी आप घूमने के लिए निकलते हो या फिर कहीं भी पार्किंग में निकलते हो तो इस तरीके से आप अपने जो है handbag की तरह आप इसको कैरी कर सकते हो। जब आपको यूज करना हो तो इस तरीके से आप ओपन कीजिए इसको और यूज़ कीजिए और फिर से वापस से इसको फोल्ड कीजिए फटाफट से और फिर से पैक कीजिए। पता ही नहीं चलेगा कि आपके हाथ में क्या है। और बहुत ही आसान सा तरीका है, सिंपल सी ट्रिक है, लेकिन बहुत ही यूज़फुल है। तो कमेंट करके ज़रूर बताना आज का मेरा ये वाला आइडिया कैसा लगा है। मैं उम्मीद करती हूँ ज़रूर पसंद आया होगा। तो देखिए, है ना बहुत ही काम की चीज़। ये देखिए कितना प्यारा लुक आया है, ऐसे लग रहा है कि कोई handbag बनाकर ये तैयार किया गया है। और इधर की तरफ देखिए, तीन स्ट्रिप लगाने से जो है यहाँ से अच्छे से लॉक हो जाता है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय।